हेलो एवरिवन, वेल्कम टू में चानल आज की वीडियो में हम जानेंगे शत्रूता का इंग्लिश मीनिंग शत्रूता का इंग्लिश मीनिंग होता है होस्टिलिटी, एन्मिटी, एंटागनिज्म और रैंकर hostility, enmity, antagonism और ranker आईए इसे हम एक example से समझते है no one can endure my enmity यहाँ enmity का मतलब होता है शत्रूता मेरी शत्रूता को कोई सह नहीं सकता और इसी के साथ आज के वीडियो में बस इतना है thank you so much for watching my video